अगर कोई कंट्री ऐसी है जो किसी एक गेम में अच्छी है तो आप मान सकते हो कि वहाँ के कोच अच्छे होंगे, वहाँ पे प्लेयर अच्छे होंगे, उस गेम की हिस्ट्री अच्छी रही होगी। लेकिन अगर कोई कंट्री ऐसी है जो सारे ही गेम में धीरे धीरे अच्छी होती जा रही है, और सिर्फ अगर गेम्स या स्पोर्ट्स की बात नहीं करूँ तो जो बाकी फील्ड्स हैं उनमें भी धीरे धीरे अच्छी होती जा रही है या फिर पहले से ही टॉप पर बैठी है, तो कुछ तो चीज़ होगी जो उन लोगों को बाकी लोगों से, दुनिया से अलग बनाती होगी, और शायद उसको हम कहते हैं मेंटालिटी, सोचने का तरीका, काम करने का तरीका, रिजल्ट्स आने का तरीका। यही वो चीज़ें हैं जो china को अलग बनाती हैं। और आज china को ओलंपिक मेडल्स की अगर टैली का मैं एग्जांपल दे दूं तो ऐसी पोजीशन पे खड़ा किया हुआ है कि आज यूएसए जैसी कंट्रीज भी डरती हैं कि china की अगर यही परफॉर्मेंस कंटिन्यू रही तो वो यूएसए को भी कुछ olympics के बाद ओवरटेक कर देगी। तो आज इस video में मैं आपसे डिस्कस करता हूँ कुछ रूल्स बनाए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, कुछ प्रोग्राम्स डिज़ाइन किए गए हैं। ये कोई एक रीज़न नहीं है या फिर कोई हज़ार रीज़न नहीं है, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम लोग इग्नोर कर देते हैं या फिर जिनके बारे में हम समझने या पढ़ना चाहते नहीं हैं या फिर कोशिश नहीं करते हैं, वही चीज़ें china वाले पकड़ के बैठे हुए हैं। और आज 1980 के पहले तो जो मेडल्स की टैली थी वो तो काफ़ी ख़राब थी, धीरे धीरे टेबल टेनिस अच्छा था 1980 के पहले, लेकिन उसके बाद अब धीरे धीरे सारे ही गेम्स में अच्छे हो गए हैं। क्रिकेट खेलने अभी नहीं उतरे, लेकिन कोई भरोसा नहीं है कि वो भी खेलने पहुँच जाएंगे। साल 1995 में चाइनीज़ गवर्नमेंट ने एक लॉ जारी कर दिया था जिसका नाम था physical fitness law of the people's republic of china, जिसमें उन्होंने बहुत साफ शब्दों में कह दिया था कि 7 साल से बच्चे से लेके 70 साल के बुजुर्ग तक उन लोगों को रोज़ फिजिकल एक्टिविटी में किसी भी हाल में इन्वॉल्व होना है। अब ऐसा नहीं है कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने बस ये बात बोली और फिर उनको उनके हाल पे छोड़ दिया या फिर उनसे पैसे मांगे। china की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने पूरी कंट्री में टोटल 6,20,000 जिम्नेजियम्स का और स्टेडियम्स का निर्माण किया था, और साथ में एक कंडीशन उन्होंने और रखी कि एक इंसान को china में रोज़ एक दिन में कोई भी दो ऐसी एक्टिविटीज़ करनी है किसी भी हाल में जिसमें उनकी फिज़िकल ग्रोथ अच्छी हो और वो फिज़िकली फिट रहें। तो एक तो उन्होंने जिम खोल के दे दिया, तो नॉर्मली लोगों के लिए एक वो काउंट हो जाता था। दूसरा, स्टेडियम्स बना के रखे थे तो सबको छूट थी कि आप जाइए स्टेडियम्स में अलग अलग गेम हो रहे हैं, कोई भी गेम खेलिए, आपको कोई नहीं कह रहा है कि वहाँ सीरियस रूल्स के हिसाब से खेलिए, दोस्तों के साथ जाइए, फैमिली के साथ जाइए, एज अ रिक्रिएशन वहाँ पे इंजॉय कीजिए, भागिए, दौड़िए, मस्ती कीजिए। और यही वो जगह थी जहाँ पे china की जो गवर्नमेंट है वो एक्चुअली में एक स्ट्रैटेजी प्ले करती है। उन स्टेडियम्स, ऐसा नहीं है कि वो स्टेडियम्स खाली रहते हैं, वहाँ पे रहते हैं ट्रेंड कोचेस जिनकी आंखें कैमरे की तरह पूरी तरह काम करती हैं और वो उन बच्चों को स्पॉट करना शुरू कर देते हैं जो मस्ती मस्ती में भी उस गेम को अच्छे से खेल रहे हैं, और वहीं से वो उस बच्चे को पकड़ते हैं और उसकी जो रिक्रिएशन, वो जो मस्ती करने आया था दोस्तों के साथ थोड़ी देर खेल के घर जाके चाउमीन वाउमीन नूडल्स खाने के लिए, उसको पकड़ के धीरे धीरे सीरियस स्पोर्ट्स की तरफ ढकेलना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ से शुरू होती है china की एक्चुअल स्ट्रैटेजी छोटे बच्चों को पिक करने की, ओलंपिक चैंपियंस बनाने के लिए। अब ये जो बच्चे पिक होते हैं, अब इनकी शुरू होती है ट्रेनिंग इनके पर्टिकुलर गेम्स में, और ये जो ट्रेनिंग है इसको एक नाम दिया गया है। आम लोगों ने तो सिर्फ नहीं, बड़े-बड़े मीडिया ने, न्यूज़ रिपोर्टिंग चैनल्स ने, न्यूज़पेपर्स ने इसको नाम दिया है Illegal Training. अब इसमें इलीगल तो कुछ नहीं है, पर यहाँ पे बच्चों के साथ जिस तरह की ट्रेनिंग कराई जाती है, जिस तरह उनको फोर्स किया जाता है, जिस तरह बच्चों के आंसू बहाए जाते हैं, जितना बच्चों से यहाँ पे टाइम इन्वेस्ट करवाया जाता है, इस वजह से इसको कहा जाता है Illegal Training, कि बच्चों के साथ यहाँ पे गलत तरह का व्यवहार होता है। लेकिन अगर सच बोलूँ तो यही वो व्यवहार है, यही वो टाइम है, ये चार पाँच या फिर छः साल के बच्चों का, कि अट्ठारह या बीस साल बाद ये वही बच्चे हैं जो पोडियम पे खड़े होके अपनी कंट्री का नेशनल एंथम olympics जैसे बड़े लेवल पे बजवा रहे होते हैं। तो कहने को तो ये बहुत हार्श कंडीशन होती है बच्चों के साथ, लेकिन ये वही ट्रेनिंग है जहाँ पे बच्चों को प्रिपेयर करना शुरू कर दिया जाता है, और china इसको कहती है दी ओलंपिक ट्रेनिंग, ना कि Illegal Training. वहाँ के जो बच्चे होते हैं उनको मेंटली इतना प्रिपेयर कर दिया जाता है, जीतने का इतना जुनून उनके सर पे डाल दिया जाता है कि वो बच्चे रो के घर तो जाते हैं, लेकिन अगले दिन उसी एनर्जी के साथ वापस अपने स्टेडियम में आके खड़े हो जाते हैं। बाई चांस अगर कोई बच्चा किसी दिन स्टेडियम में आने के लिए रेडी नहीं है, हालत ख़राब है, तो उनके जो पेरेंट्स हैं वो खुद इतने ज़्यादा मोटिवेटेड होते हैं अपने बच्चे को ओलंपिक लेवल पर देखने के लिए कि वो उसको घर से उठा के अपने कोच के सामने रख देते हैं और कह देते हैं कि भैया अपना कार्य अब शुरू कर ले। स्कूल्स की अगर मैं बात करूं china के, तो वहाँ के बच्चों को सारी सुविधा दी जाती है, वहाँ से भी बच्चों को पिक किया जाता है आगे प्रोफेशनली खेलने के लिए। वहाँ पे हाईली एजुकेटेड फिजिकल एजुकेटर्स होते हैं जो बच्चों का ध्यान रखते हैं। स्कूल जो प्राइवेट स्कूल है अपनी तरफ से सारी सुविधाएं बच्चों को देते हैं, एंड ऑब्वियसली गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से पूरी तरीके से काम कर ही रही होती है। वहाँ पर एक बहुत साफ रूल बनाया गया है कि कोई भी बच्चा अगर फिटनेस लेवल का एक मेंटेन, वहाँ पे एक लेवल मांगा जाता है फिजिकल फिटनेस का, अगर वो मेंटेन नहीं कर पाता है और एक, एक टेस्ट वहाँ पे जो होता है अगर उसको क्वालिफाई नहीं कर पाता है तो वो हायर क्लासेस में प्रमोट नहीं होगा, जो कि स्कूल के बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी टेंशन है और उनको फिजिकल फिट रहना ही रहना है। इसके अलावा स्कूल गेम्स होते हैं, यूनिवर्सिटी गेम्स होते हैं, जैसे इंडिया में हर एक साल में ये होते हैं, वहाँ पे चार साल में एक बार इन गेम्स को खेला जाता है। तो ये जो कंपटीशन होता है, जो चार साल का वेट होता है, ये प्लेयर्स को बहुत अच्छा टाइम देता है खुद को प्रिपेयर करने का। और जब ये कॉम्पिटिशन्स होते हैं तो ये बहुत ही हाई रेटेड कॉम्पिटिशन्स होते हैं और पूरे कंट्री में इसकी चर्चा होती है। इसके अलावा आपने चाइनीज़ नेशनल गेम्स के शायद नाम सुने होंगे, जैसे पूरी दुनिया के लिए ओलंपिक है, china के लिए अपना ही एक ओलंपिक है जिसका नाम है नेशनल चाइनीज़ गेम्स, जहां पे China A, China B, China C, China D, her games की इतनी सारी टीम्स खेलती हैं। मिलिट्री की टीम्स वहां पे आती हैं, जो अलग-अलग बोर्ड्स हैं वहां पे उनकी टीम्स आती हैं। तो ये जो एक कॉम्पिटिशन वाला पार्ट है, जो एक हाई कॉम्पिटिशन वाला पार्ट है, क्योंकि उसमें सारे वर्ल्ड रैंक प्लेयर्स china के पार्टिसिपेट करते ही करते हैं अपनी टीम को जिताने के लिए, तो ये उनके अंदर एक कॉम्पिटिशन का जो लेवल है वो बढ़ाती है, जिसकी इंडिया में कहीं ना कहीं कमी है अगर कुछ गेम्स को देखा जाए तो।
china का एक छोटा सा डिसएडवांटेज है, उनकी पॉपुलेशन की वजह से वहाँ पे जॉब की शॉर्टेज है। तो ये जो प्लेयर्स होते हैं जो अपना पूरा अर्ली स्टेजेस जो लाइफ के होते हैं पूरा खेलने में लगाते हैं और एजुकेशन की कमी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत उनके अंदर रह जाती है, तो उनको प्रॉब्लम होती है जॉब्स की जब वो अपने अपने गेम से रिटायरमेंट लेते हैं। इसीलिए मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स कोशिश करते हैं कि वो वापस अपने स्पोर्ट्स के ही फील्ड में as a coach, assistant coach या फिर किसी तरह का ट्रेनर, फिजिकल ट्रेनर या फिर जो इंटरव्यूअर्स होते हैं या फिर जो कमेंट्री करते हैं या मीडिया के किसी भी चीज़ में ऐसे इन्वॉल्व हो जाए वापस, जहाँ पे उनको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े और सिर्फ वो अपने गेम या फिर अच्छे प्लेयर होने के दम पे जॉब्स ले सकें और अपनी बाकी की लाइफ स्पेंड कर सकें। बट सबके साथ ऐसा नहीं होता है, तो इसका भी ध्यान चाइनीज़ गवर्नमेंट अपनी तरफ से रखती है। इन प्लेयर्स को वो सिर्फ तभी सपोर्ट नहीं करती है जब वो कंट्री के लिए अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं। रिटायरमेंट के बाद भी china की जो गवर्नमेंट है ऐसे प्लेयर्स को अलग-अलग स्किल सिखाती है, थोड़ी बहुत पढ़ाई करवाती है और किसी एक फील्ड में किसी भी तरह जॉब दिलवा के उनकी बाकी की लाइफ के लिए उनको सिक्योर कर देती है, जो कि china का एक बहुत बड़ा स्टेप है। इन्हीं सारी छोटी-छोटी चीज़ों की वजह से अगर आपको पता है कि आपकी जो गवर्नमेंट है वो आपके लिए सिक्योरिटी की भी हेल्प कर रही है लाइफ की, तो बच्चे जो हैं वो बिना किसी हिचक के खेलना शुरू करते हैं, अच्छा परफॉर्म करते हैं, कंट्री के लिए खेलते हैं। वहाँ के प्लेयर्स को पैसे की कोई कमी नहीं है, सारे गेम्स में बहुत पैसे वहाँ के प्लेयर्स को मिलते हैं, तो वो वैसे ही सिक्योर हो जाते हैं और खेलने के बाद भी जो गवर्नमेंट है वो उनकी जॉब की सिक्योरिटी उनको दे रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो एक कंट्री को धीरे-धीरे अच्छा बनाने में हेल्प करती है और अच्छा बनते बनते वो एक दिन ऐसे मास्टर बन जाते हैं किसी भी फील्ड में कि वो पूरी दुनिया को अब पीछे छोड़ने की हिम्मत रखते हैं। और आने वाले टाइम में china की जो परफॉर्मेंस है सारे गेम में वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होने वाली है। उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।